नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Synergy Ias Academy की नई यूट्यूब वीडियो में। मैं आपका दोस्त राही मेहता आपके लिए ancient history की एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो के माध्यम से हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में जानेंगे। Indus valley civilization ancient history का hcs एवं यूपीएससी के सिलेबस के अकॉर्डिंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा रहेगा। इसे हम काफी डिटेल के अंदर कवर करने वाले हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन के ऊपर मैं दो वीडियो प्रस्तुत करूँगा। आज की वीडियो के अंदर हम इससे जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स के बारे में जानेंगे और आने वाली वीडियो के अंदर हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक, एग्रीकल्चर इन सभी मुद्दों के ऊपर बात करेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आप इस वीडियो में मेरे साथ अंत तक बने रहेंगे और इंडस वैली सिविलाइजेशन के टॉपिक को पूरी तरीके से कवर करेंगे। तो दोस्तों, इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है यह भारत की पहली अर्बनाइज्ड फेज थी। पहली बार शहरों का विकास, शहरीकरण भारत में इंडस वैली सिविलाइजेशन के दौरान हमको देखने को मिलता है। इंडस वैली सिविलाइजेशन लगभग लगभग 3000 साल पुरानी सिविलाइजेशन है। यह सिविलाइजेशन जो है इसने भारत की HISTORY, को, भारत के इतिहास को 3000 साल पीछे कर दिया था। इंडस वैली सिविलाइजेशन की खोज से पहले हमें लगता था कि भारत का इतिहास वैदिक काल से आरंभ होता है, परंतु इस खोज ने हमारे इतिहास को, हमारे समय को 3000 साल पीछे धकेल दिया और इसके साथ साथ विश्व की सबसे महत्वपूर्ण सिविलाइजेशंस में से यह एक रहेगी। इस सिविलाइजेशन को हम Indus valley civilization, Ghaghara Hakra civilization, Saraswati Sindhu civilization या फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं। हड़प्पा इंडस वैली सिविलाइजेशन में खोजा गया सबसे पहला शहर था जिसके नाम पर हमने इसका नाम हड़प्पन सिविलाइजेशन भी रखा, क्योंकि यह इंडस वैली के किनारे पर बसी हुई थी, इंडस नदी के किनारे पर बसी हुई थी, तो हम इसे इंडस वैली सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। इसके साथ साथ इसे सरस्वती सिंधु एवं घाघरा हाकरा सिविलाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, यह सिविलाइजेशन का फेज जो था यह चालकोलिथिक फेज से अलग था, ताम्र पाषाण युग से यह अलग था, क्योंकि ताम्र पाषाण युग के दौरान भारत में मौजूद मानव वो सिर्फ ताम, ये सिर्फ कॉपर का इस्तेमाल करता था, सिर्फ तांबे का इस्तेमाल करता था, परंतु इंडस वैली सिविलाइजेशन के दौरान मानव ने ब्रोंज का इस्तेमाल यानी कि कांसे का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, इसलिए हम इसे ब्रोंज एज के नाम से भी जानते हैं। इस सिविलाइजेशन को 1920 में सबसे पहले खोजा गया था, पाकिस्तान के अंदर इसे खोजा गया था। आज के पाकिस्तान के अंदर तब तो वह भारत का ही हिस्सा हुआ करता था। एवं 1924 में उस समय के आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल ने इस डिस्कवरी को पूरी दुनिया के सामने लाकर रखा था। उन्होंने ही इस सिविलाइजेशन की एग्जिस्टेंस के बारे में सबसे पहला लेख जो था वो लिखा था और हमें इस सिविलाइजेशन के बारे में अवगत करवाया था। इसके साथ साथ इंदस वैली सिविलाइजेशन के कंटेम्प्ररी, इसके समकालीन और भी सिविलाइजेशन विश्व में मौजूद थी, जैसे कि इजिप्ट के अंदर, मिस्र के अंदर इजिप्शियन सिविलाइजेशन नील नदी के किनारे पर बसी हुई थी। मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन आज के टिग्रिस एवं यूफ्रेट्स नदी ईरान के किनारे, ईरान के अंदर मौजूद टिग्रिस एवं यूफ्रेट्स नदी के दोआब के रीजन में बसी हुई सिविलाइजेशन थी, जिसे हम सुमेरियन सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। इसके साथ साथ इसके समकालीन सिविलाइजेशन चाइना में भी मौजूद थी, जिसे हम चाइनीज सिविलाइजेशन बोलते हैं। यह चारों सिविलाइजेशन समकालीन सिविलाइजेशन है, एक दूसरे के कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन है, परंतु इन सब में से सबसे महत्वपूर्ण, सबसे बड़ी सिविलाइजेशन जिसने सबसे ज्यादा एरिया कवर किया, वह थी हमारे भारत की इंदस वैली सिविलाइजेशन। सबसे अधिक आधुनिक शहर जिसने बसाए वो थी इंदस वैली सिविलाइजेशन। अलग अलग प्रकार के ट्रेड एंड कॉमर्स में ये इन्वॉल्व रहे एवं बहुत ज्यादा एरिया के अंदर यह फैले, लगभग डेढ़ लाख किलोमीटर के एरिया के, डेढ़ लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया के अंदर हमको घाघरा हाकरा सरस्वती सिंधु सिविलाइजेशन के अवशेष जो है वो देखने को मिलते हैं। एक हजार से ज्यादा साइट्स इस सिविलाइजेशन से जुड़ी हुई हमको हमारे देश के अंदर पाई गई हैं। एवं इसके साथ साथ इंदस वैली सिविलाइजेशन जो है दोस्तों, वह प्रोटो हिस्ट्री का पार्ट है। प्रोटो हिस्ट्री यानी कि ऐसी हिस्ट्री का पार्ट है जिसके बारे में हमारे पास रिटर्न रिकॉर्ड तो मौजूद है, परंतु उन रिटर्न रिकॉर्ड के अंदर मौजूद लिपि एवं भाषा के बारे में हम नहीं जानते हैं, उन्हें अभी तक हम डिसाइफर नहीं कर पाए हैं। परंतु जरूरी नहीं कि कभी भी हम उनको डिसाइफर नहीं कर पाएंगे। आने वाले समय में हम जानते हैं कि हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो लोग हैं वो इनकी लिपि और इनकी भाषा को समझकर हमको बता पाएंगे कि ये क्या बात करते थे और किस प्रकार की भाषा का यह इस्तेमाल करते थे। दोस्तों आगे चलते हैं। सबसे पहले हम जिक्र करते हैं एक्सटेंट ऑफ सिविलाइजेशन क्या था, यानी कि इंदस वैली सिविलाइजेशन का फैलाव कहां कहां पर था, इसका पश्चिमी छोर, पूर्वी छोर, उत्तरी छोर एवं दक्षिणी छोर कहां पर मौजूद है। तो सबसे उत्तर में यह सिविलाइजेशन के अवशेष हमको जम्मू एंड कश्मीर के मांडा नाम की जगह पर मिलते हैं और सबसे दक्षिण में हमको इसके अवशेष महाराष्ट्र में मौजूद दैमाबाद नाम के इलाके में मिलते हैं। पश्चिम में सुतका गेंडोर आज के पाकिस्तान के अंदर एवं पूर्व के अंदर आलमगीरपुर यूपी के अंदर हमको इसके अवशेष देखने को मिलते हैं। यानी कि उत्तर में मांडा, दक्षिण में दैमाबाद, पश्चिम में सुतका गेंडोर एवं पूर्व के अंदर आलमगीरपुर यूपी में हमको इसके अवशेष देखने को मिलते हैं। यह इसका एक्सटेंशन रहेगा दोस्तों। आगे चलते हैं, हम कुछ महत्वपूर्ण इंदस वैली सिविलाइजेशन की साइट्स के बारे में जिक्र करेंगे एवं उनके अंदर हमको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट रिसोर्स मिले, कौन-कौन से इलाके के अंदर यह पाई गई, कौन सी नदी के किनारे पर यह बसी हुई थी, यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रहेंगे जो हम इस वीडियो में अभी डिस्कस करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हड़प्पन साइट के बारे में, यह सबसे महत्वपूर्ण साइट्स में से एक है।
इसको दयाराम साहनी के द्वारा 1921 में एक्सकवेट किया गया था। यह रावी नदी के किनारे पर बसी हुई साइट है। यह आज के पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी जिले के अंदर सिचुएटेड है। यहाँ पर हमको किस प्रकार के अवशेष मिले? यहाँ पर हमको सबसे महत्वपूर्ण अवशेष जो मिले वो हमें सैंडस्टोन से बना हुआ एक मानव का स्टैचू देखने को मिला। इसके अलावा यहाँ पर हमको ग्रेट ग्रेनरी देखने को मिली। ग्रेट ग्रेनरी दोस्तों ऐसी चीज है जहाँ पर एक ऐसा गोदाम था जहाँ पर लोग अनाज को स्टोर करके रखा करते थे ताकि जरूरत के समय में इसको इस्तेमाल किया जा सके। तो ग्रेट ग्रेनरी हमको हड़प्पा में देखने को मिलती है। इसके साथ साथ हमने हड़प्पा के अंदर बुलोक कार्ट्स को भी ढूंढा या बुलोक कार्ट्स को भी पाया, यानी कि बैलगाड़ी का इस्तेमाल ये लोग किया करते थे। अगली सबसे इंपॉर्टेंट साइट रहेगी दोस्तों मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो का मतलब होता है माउंट ऑफ द डेड, यानी कि मुर्दों का गढ़। यहाँ पर हमको कई सारे ऐसे अवशेष मिले जो हमको यह दर्शाते हैं कि यहाँ पर किसी प्रकार की कोई जंग लड़ी गई थी, जिसके चलते कई सारे लोगों के कंकाल एक साथ एक ही जगह पर दफन कर दिए गए, इसीलिए इसका नाम माउंट ऑफ द डेड रखा गया है। इसे आर डी बनर्जी के द्वारा 1922 में एक्सकवेट किया गया था। यह इंदस नदी के किनारे पर बसी हुई है। यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के लरकाना नाम के जिले के अंदर स्थित है। ठीक है दोस्तों, लरकाना नाम के जिले के अंदर यह स्थित रहेगी। इसमें सबसे महत्वपूर्ण अवशेष हमको कौन से देखने को मिले? सबसे पहले यहाँ पर भी हमको ग्रेट ग्रेनरी देखने को मिली। जैसे कि हड़प्पा में हमको ग्रेट ग्रेनरी देखने को मिली, यहाँ भी हमें ग्रेट ग्रेनरी मिली। दूसरा, यहाँ पर हमको ग्रेट बाथ नाम का एक स्ट्रक्चर देखने को मिला। ग्रेट बाथ स्ट्रक्चर, समझ, इसे हम समझेंगे कि एक प्रकार का स्विमिंग पूल जो था वह मोहनजोदाड़ो के अंदर बनाया गया था और उसका इस्तेमाल किसी प्रकार के रिचुअलिस्टिक पर्पस के लिए किया जाता था। किसी त्योहार के दौरान, किसी ऑस्पिशियस दिन के दौरान लोग जो थे वो उस पूल के अंदर, उस ग्रेट बाथ नामक एक स्ट्रक्चर के अंदर उतरते थे, वहाँ पर नहाते थे एवं अपने जो भी पूजा अर्चना की जो व्यवस्था थी उसको आगे बढ़ाया करते थे। इसके साथ साथ हमको मोहनजोदाड़ो के अंदर ब्रोंज डांसिंग गर्ल का भी एक स्टैच्यू मिला। ब्रोंज से बना हुआ एक लड़की का स्टैच्यू हमको मिला है जो कि त्रिभंग पोस्चर के अंदर है, वह लड़की डांस कर रही है। इसके साथ साथ हमें यहाँ पर पशुपति महादेव की एक स्टील भी देखने को मिली। एक पत्थर का स्टेटाइट का बना हुआ टुकड़ा है जिसके ऊपर पशुपति भगवान की सील बनी हुई है, उनकी स्टैंप बनी हुई है। इसके साथ साथ हमें स्टेटाइट का बना हुआ एक दाढ़ी वाले पुरुष का स्टैच्यू भी देखने को मिला दोस्तों। ये भी हमको मोहनजोदाड़ो में मिला। स्टेटाइट से बना हुआ एक स्टैच्यू, एक दाढ़ी वाले इंसान का। इसके साथ साथ हमको मोहनजोदाड़ो के अंदर एक कॉटन का कपड़ा भी मिला, एक वुवन कॉटन का कपड़ा भी मिला।
यानी कि मोहनजोदारो या इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे, वह कॉटन को इस्तेमाल करने वाले दुनिया के सबसे पहले लोग थे। सबसे पहले कॉटन का इस्तेमाल इन्होंने ही करना आरंभ किया था। ठीक है दोस्तों, अब अगली साइट की तरफ बढ़ते हैं। अगली साइट हमारी रहेगी सुतका गेंडोर, जो कि आज के पाकिस्तान में स्थित है। इसे चीन के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में एक्सकवेट किया गया था। यह साउथ वेस्ट बलूचिस्तान यानी कि दक्षिण पश्चिमी बलूचिस्तान प्रोविंस के अंदर स्थित रहेगी एवं यह एक ट्रेड पॉइंट था मेसोपोटामियम सिविलाइजेशन के बीच में एवं हड़प्पन सिविलाइजेशन के बीच में। यहां से दोनों सिविलाइजेशन जो थी वो आपस में ट्रेड किया करती थी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया करती थी। अगली साइट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगली साइट रहेगी हमारी चन्नूदारो। चन्नूदारो को एनजी मजूमदार के द्वारा 1931 में एक्सकवेट किया गया था। यह इंदस नदी के किनारे पर बसी हुई है। इसके साथ साथ यहाँ पर हमको बीड मेकर्स की एक शॉप मिली, यानी कि बीड यानी कि मोतियों से आभूषण बनाने वाली एक दुकान हमको मिली। इसके साथ साथ यहाँ पर हमको फुटप्रिंट मिले कि एक कुत्ता जो है वो बिल्ली को चेज कर रहा है, इसके फुटप्रिंट भी हमको चन्नूदारों में देखने को मिले। ठीक है दोस्तों, अगली साइट की तरफ बढ़ते हैं। अगली साइट रहेगी आमरी। आमरी को भी एमजी मजूमदार के द्वारा खोजा गया था, 1935 में इसको खोजा गया था। आमरी जो है वह इंदस नदी के किनारे पर बसी हुई है। इसके साथ साथ यहाँ पर हमको एंटीलोप के एविडेंस मिले, यानी कि एक प्रकार के हिरन के हमको एविडेंस जो है वो आमरी नाम की इंदस वैली सिविलाइजेशन की साइट पर देखने को मिले। अगली साइट हमारी रहेगी दोस्तों कालीबंगन। कालीबंगन को घोष के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में खोजा गया था। इसके साथ साथ यह आज के राजस्थान के घग्गर नदी के किनारे पर बसी हुई थी। घग्गर एक हम जानते हैं सीजनल नदी है, मॉनसून के दौरान घग्गर नदी के अंदर पानी आता है और वो उसके चैनल को हम घग्गर नदी के नाम से जानते हैं। हम इसे हरियाणा प्रांत के अंदर बहता हुआ पाते हैं। हरियाणा के कई सारे जिलों से गंगा घग्गर नदी जो है वो होकर जाती है और राजस्थान में चली जाती है, जिसके किनारे पर हमको कालीबंगन नाम की एक हड़प्पन सिविलाइजेशन की साइट देखने को मिलती है। कालीबंगन का मतलब होता है काली चूड़ियां, काली चूड़ियां, कालीबंगन। यहां पर हमको इन चूड़ियों के अवशेष मिले थे, इसलिए इसके नाम पर हमने इसका नाम कालीबंगन रखा। इसके साथ साथ यहां पर हमको कालीबंगन के अंदर हमको फायर अल्टार मिला, यानी कि हमको एक हवन कुंड मिला कालीबंगन में। इसके साथ साथ हमको यहाँ पर कैमल यानी कि ऊंट की बोन्स मिली है और यहाँ पर हमको वुडन प्लो मिला है, यानी कि एक हल हमको मिला है जो लकड़ी का बना हुआ था। इसका मतलब कालीबंगन के लोग जो थे वह एग्रीकल्चर करने के लिए हल का इस्तेमाल किया करते थे और वह हल लकड़ी का बना हुआ था दोस्तों। अगली साइट जो रहेगी हमारी वो रहेगी लोथल। लोथल को आर आर राव के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में खोजा गया था। यह गुजरात में भोगवे नदी के किनारे पर बसी हुई थी। ठीक है, गल्फ ऑफ कैम्बे के पास रहेगी ये, भोगवे नदी के किनारे पर लोथल शहर।
यह दुनिया का पहला मैन मेड पोर्ट था, पहला बंदरगाह जो पूरी दुनिया में मानवों ने बनाया वह लोथल में स्थित था। यहाँ पर डॉकयार्ड भी था, यानी कि किश्तियों के खड़े करने की यहाँ पर जगह भी थी। इसके साथ साथ लोथल में हमको राइस हस्क यानी कि हमको चावल के अवशेष भी मिले हैं। यहाँ पर भी हमको फायर अल्टार यानी कि हमको यहाँ पर भी हवन कुंड देखने को मिले। इसके साथ साथ लोथल के जो लोग थे, इन्होंने दुनिया की सबसे पहली चेस की गेम को इन्वेंट किया था। हमको चेस के अवशेष भी लोथल नाम के शहर में देखने को मिले दोस्तों। ठीक है, अगला शहर हमारा रहेगा, अगली हमारी मुख्य साइट रहेगी सुरकोटड़ा। सुरकोटड़ा को जेपी जोशी के द्वारा 1964 के अंदर खोजा गया था। यह गुजरात के अंदर स्थित है। इसके साथ साथ यहाँ पर हमको कुछ अवशेष मिले। ये अवशेष जो है ये सुपरफिशियल अवशेष है। हम पूरी तरीके से तथ्य के अनुसार नहीं कह सकते थे कि यह घोड़े के ही अवशेष है, परंतु हमको कुछ सुपरफिशियल अवशेष इंडस वैली सिविलाइजेशन के सुरकोटड़ा नाम की जगह पर मिले, जो हमको यह दर्शाते हैं कि हो सकता है कि यहाँ पर घोड़े का इस्तेमाल किया जाता था। परंतु यूपीएससी ने इसके ऊपर पहले सवाल पूछा था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो थी वह हॉर्स बेस्ड सिविलाइजेशन थी या नहीं थी। तो उसके उत्तर में यूपीएससी की आंसर की में आया था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो थी वह हॉर्स बेस्ड सिविलाइजेशन नहीं थी। यह जो अवशेष हमको घोड़े के मिले हैं ये सुपरफिशियल अवशेष है। हम नहीं पूरी तरीके से जानते कि यह घोड़े के हैं, गधे के हैं या किसी और जानवर के हैं। पर ये मिले हमको कहां पर हैं? यह मिले हैं हमको सुरकोटड़ा नाम की जगह पर, जो गुजरात में स्थित है, जिसको जेपी जोशी के द्वारा खोजा गया था। ठीक है दोस्तों, अगली हमारी साइट रहेगी बानावाली। बानावाली हिसार हरियाणा में स्थित है। इसे आर एस बिष्ट के द्वारा 1974 में खोजा गया था एवं यहां पर भी हमको बीड्स, बार्ले एवं Harappan, pre Harappan and post Harappan दोनों के ही अवशेष हमको यहां पर देखने को मिलते हैं। यानी कि सबसे ज्यादा लंबे समय तक हड़प्पन लोग जो थे वह हमको बानावाली नाम की इनकी जगह पर रहते हुए पाए। इसके साथ साथ अगली हमारी साइट रहेगी धोलावीरा। इसे भी आर एस बिष्ट के द्वारा उन्नीस सौ पचासी में खोजा गया था। यह गुजरात के रण ऑफ कच्छ के अंदर स्थित है। यहाँ पर हमको वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम और उसके साथ साथ वाटर रिजर्वायर भी देखने को मिला। यानी कि यह लोग जो थे, जो धोलावीरा में रहते थे, यह पानी को बचाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे थे ताकि उन दिनों में जब बारिश नहीं होती है, उन दिनों में जब सूखा पड़ा हुआ होता है, तब इस पानी का इस्तेमाल करके अपनी खेती को चलाया जा सके एवं डोमेस्टिक पर्पस के लिए भी इस पानी का इस्तेमाल किया जा सके। यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर के अनुसार, टेक्नोलॉजी के अनुसार इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे वह बहुत ही ज्यादा एडवांस थे। अपनी सभी कंटेम्प्ररी सिविलाइजेशन के मुकाबले सबसे ज्यादा आधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग ही कर रहे थे। इसके साथ साथ इन्होंने किस प्रकार के शहर बसाए, किस प्रकार के शहरों के पैटर्न थे, किस प्रकार की इकोनॉमी थी, सोसाइटी थी, ट्रेड किस किस के साथ ये किया करते थे और किस प्रकार इस इंडस वैली सिविलाइजेशन का पतन हुआ, यह सब बातें हम अगली वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो कृपया करके अगली वीडियो का इंतजार कीजिएगा और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट के माध्यम से हमें बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी प्रकार आपके लिए ancient history की सभी की सभी important topics की वीडियो लेकर आता रहूंगा और उसके बाद हम मिडीवल एवं मॉडर्न हिस्ट्री भी इसी वीडियो के माध्यम से ही कवर करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।